Hi everyone, welcome back to women circle. आज का मेरा टॉपिक है कि अगर आपके FALLOPIAN TUBE में ब्लॉकेज है तो उसको कैसे सही करें घरेलू उपाय करके। मैंने अपनी एक वीडियो में बताया था कि अगर आप अपने ओवुलेशन के टाइम पे भी रिलेशन बनाती हैं लेकिन उसके बाद भी आप कंसीव नहीं कर पा रही हैं तो उसका एक ये भी कारण हो सकता है कि आपकी FALLOPIAN TUBE में ब्लॉकेज हो। और मैंने उस वीडियो में ये भी बताया था कि उसका एक बहुत ही अच्छा gharelu nuskha मैं बताऊंगी जिसका अगर आप यूज़ करती हैं तो आपकी जो ब्लॉकेज है वो आसानी से सही हो जाएगी। तो आज की वीडियो इसी टॉपिक पे है कि FALLOPIAN TUBE की ब्लॉकेज घरेलू तरीके से कैसे सही की जाए, वो ब्लॉकेज कैसे हटाई जाए। तो उम्मीद करती हूँ कि वीडियो आपको अच्छी लगेगी। अगर पसंद आएगी तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करिएगा और चैनल पर नया है तो उसको सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन को ऑन कर लें। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए, जब एग रिलीज़ होता है ओवरी से तो वो उसके बाद FALLOPIAN TUBE में ही आता है और जब आप रिलेशन में जाती हैं तो उस टाइम पे जो स्पर्म होता है वो आपके यूट्रस से होते हुए FALLOPIAN TUBE तक आता है और वहीं पे एग और स्पर्म का मिलन होता है और फिर आपके फर्टिलाइजेशन की प्रक्रिया शुरू होती है। लेकिन जब आपके FALLOPIAN TUBE में ही ब्लॉकेज है, यानी कि वो पूरी तरह से बंद है, तो स्पर्म यूट्रस से होते हुए वहाँ तक पहुँचेगा जहाँ तक ब्लॉकेज नहीं है, लेकिन जहाँ पे ब्लॉकेज है फिर उससे आगे वो नहीं जा पाएगा और जब एग से वो मिल ही नहीं पाएगा तो फर्टिलाइजेशन की प्रक्रिया शुरू ही नहीं होगी, तो आप बेबी कंसीव नहीं कर पाएंगी। तो अब इस ब्लॉकेज को कैसे सही किया जाए? देखिए, सबसे पहले तो मैं ये कहना चाहूँगी कि ये जो नुस्खा मैं बता रही हूँ इसके साथ साथ आपको कुछ परहेज़ भी करना है, क्योंकि कोई भी घरेलू उपाय अगर आप करती हैं तो सबसे पहले अपने आप को, अपने खान पान को भी आपको ध्यान देना है, यानी कि आपको बहुत ज़्यादा ऑयली फूड नहीं खाने हैं, पैक्ड फूड बहुत ज़्यादा नहीं खाना है। जब तक ये gharelu nuskha आप ट्राई करती हैं आपको बंद रखना है और उसके साथ ही साथ आपको बहुत ही ज़्यादा मिर्च मसाला या खट्टी चीज़ों का सेवन आपको कम करना है और आपको हरे पत्तेदार सब्जियां, हरी सब्जियां आपको ज़्यादा खानी है, फ्रूट ज़्यादा खाने हैं, ड्राई फ्रूट ज़्यादा खाने हैं। तो इन चीज़ों को अगर आप ध्यान में रखेंगी तो मेरे बताए हुए तरीके से आपको फ़ायदा ज़रूर होगा। जिसमें पहला उपाय है कि जिंजर टी आप लें। अगर आप जिंजर से बनी हुई टी लेती हैं तो ये आपके लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद रहेगी, क्योंकि इससे आपका ब्लड सर्कुलेशन बहुत अच्छा होगा और आपको ये पता होगा कि जब बॉडी में ब्लड सर्कुलेशन अच्छा होता है तो कभी भी ब्लॉकेज नहीं होती है। लेकिन जैसे ही ब्लड सर्कुलेशन स्लो होने लगता है और आपका खान पान उस टाइम पे सही नहीं होता है तो वो ब्लॉकेज को और बढ़ाता है। जैसे ही ब्लड सर्कुलेशन धीमा पड़ेगा, यानी कि आपका खून जितना पतला होना चाहिए उतना नहीं है, तो उस जगह पे फिर ब्लॉकेज आने लगती है, थक्के बनने लगते हैं, गांठ टाइप की बन जाती है, सिस्ट भी हो सकती है, तो इस वजह से ब्लॉकेज हो जाती है। तो अगर आप अदरक की टी लेती हैं तो आपका ब्लड सर्कुलेशन बहुत अच्छा होगा तो फिर उस वजह से आपको जो ब्लॉकेज की समस्या है वो धीरे धीरे सही होने लगेगी। अदरक की टी बनाने के लिए आप एक गिलास पानी ले लीजिए और उसमें एक एक इंच का टुकड़ा आप अदरक का ले लीजिए और उसको कूच कर अच्छे से पानी में डाल दीजिए और उसके बाद उसको इतना खौलाइए कि वो आधा गिलास बचे। फिर उसमें आप प्योर शहद आपको लेना है, प्योर हो ये आपको कंफर्म करना है और उसमें मिला लेना है और उसके बाद इस चाय को आपको सिप कर कर के धीरे धीरे पीना है। और इसको आपको सुबह आप खाली पेट भी ले सकती हैं, नुकसान नहीं करेगा, फ़ायदा करेगा। इससे आपका ब्लड सर्कुलेशन बहुत अच्छा होगा और धीरे धीरे जब ब्लड सर्कुलेशन अच्छा होगा तो धीरे धीरे जहाँ भी वो ब्लॉकेज हुआ है वो धीरे धीरे सही होने लगेगा। और दूसरा आपको ये करना है कि कैस्टर ऑयल की मसाज आपको अपने पेट के निचले वाले हिस्से पे करना है। आपको पेट के निचले वाले हिस्से पे कैस्टर ऑयल के मसाज सर्कुलर मोशन में करना है। धीरे धीरे आप आराम से मसाज करें कैस्टर ऑयल से और उसके बाद मसाज करने के बाद आपको अपने पेट के उसी एरिया की सिकाई करनी है। सिकाई के लिए आप चाहें तो आप एक गर्म पानी में कॉटन का टॉवल ले लें, उसको बार बार आप डिप करके निचोड़ के फिर उससे सिकाई कर सकती हैं। और आप चाहें तो आप हीटिंग पैड का यूज़ कर सकती हैं। हीटिंग पैड का यूज़ करने के लिए आप गर्म पानी आ, अगर आपके पास इलेक्ट्रिक हीटिंग पैड है तो आप उसको भी यूज़ कर सकती हैं। नॉर्मल हीटिंग पैड है तो आप उसमें गर्म पानी भर के आप उसका भी यूज़ कर सकती हैं। आपको दिन में एक बार, कम से कम एक बार आपको कैस्टर ऑयल की मसाज करनी है और उसके बाद सिकाई करनी है। तो ये दो तरीका जब आप लगातार करती रहेंगी, एक से डेढ़ महीने तक आप लगातार करती रहेंगी तो आपका जो भी ब्लॉकेज हो गया है fallopian tube में वो धीरे धीरे सही हो जाएगा। आई होप कि ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक ज़रूर करें।